सपा से चुनाव लडेंगे वरुन गांधी, सुनकर चौक गए ना, वैसे इस खबर को सुनकर हर कोई ऐसे ही चौक रहा है। दरसल सोशल मीडिया पर एक लिस्ट वायरल हो रही है जिसमें बीजेपी नेता वरुन गांधी के समाजवादी पार्टी की टिकट पर पीली भीट से चुनाव लड़ने की बात कही जा रही है। सोशल मीडिया पर इस लिस्ट के आते ही सियासी गलियारे में बड़ी हलचल पैदा हो गई। जिसके बाद समाजवादी पार्टी को आगे आकर खुद सफाई देनी पड़ी। आखिर क्या है पूरा माजरा ऐसे समझिए। इस लिस्ट के आने के बाद कयास लगाये जा रहे हैं कि क्या बीजेपी सांसद वरुन गांधी समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। क्या वो इस बार सपा के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे। क्या बीजेपी से उनका टिकट कटना ते हो गया है। आखिर इस दावे की सच्चाई क्या है तो इसका जवाब अब खुद समाजवादी पार्टी की और से आया है। सोशल मीडिया पर वरुन गांधी को सपा का टिकट दिये जाने के दावे पर सपा का बयान आया है। समाजवादी पार्टी ने ऐसी किसी भी लिस्ट के आने से इंकार किय पार्टी ने कहा कि सोशल मीडिया पर जो लिस्ट वाइरल हो रही है वो फरजी है उससे सावधान रहें। बीजेपी ने अभी पीली बीच से अपना प्रत्याशी भी घोशित नहीं किया है और नहीं सपा की ओर से इसका एलान किया गया है।